नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं सिल्वर की। सिल्वर में दोस्तों हमने कल एक जिस तरीके का ट्रेंड देखा था, मैंने आपको कल वीडियो में शुरुआत में ही ये बताया था कि उस टाइम जो है कॉमेक्स ने इतना एक जंप लगाया हुआ था कि 29.8 के आसपास 8081 का कुछ ऐसा लेवल था जो उसने कॉमेक्स में हाई लगाया हुआ था। पर जब तक हमारा मार्केट ओपन हुआ, मार्केट जो था वो 28 डॉलर समथिंग के आसपास आ चुका था और इतनी ऊपर में ही हमारा मार्केट जो था, जब वहाँ पर ऊपर से एक काफ़ी करेक्शन आ चुकी थी, तब हमारा मार्केट इस लेवल पे ओपन हुआ था। और उसके बाद वो थोड़ी करेक्शन और कंटिन्यू रही, तो उसने ये मार्केट में एक इतनी खासी अच्छी खासी एक करेक्शन दिखाई। पर ये करेक्शन इस तरीके की थी कि सिर्फ इनिशियली ये हमें देखने को मिली थी मार्केट ओपन होते टाइम, और मार्केट जो था वो पूरे दिन इस एक रेंज में ट्रेड करता रहा था, ठीक है। और जैसे ही इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ, उसने एक नीचे में एक एक डाउन साइड दिखाई जिसका लो लगा था उस टाइम 74,170, ठीक है। 78,000 के आसपास से 74,000, ये चार हज़ार रुपये की इसने करेक्शन ओपनिंग लेवल से और इवनिंग सेशन तक दिखा दी थी। उसके बाद फिर मार्केट में एकदम से एक तेज़ी आनी शुरू हुई, पर ये सस्टेन नहीं करी बिल्कुल भी, और ये करेक्शन हमें देखने को कंटिन्यू मिली, जिसमें इसने 73,005 या 600 के आस बीच का कुछ एक लो लगाया था और मार्केट में फिर एक बाइंग आई और यहाँ तक आके फिर से इसे थोड़ा सा सपोर्ट मिला और 74,500 के आसपास इसने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी, ठीक है, क्लोज हो गया मार्केट। अब हमने इसमें एक चीज़ देखी कि मार्केट में सिल्वर में ख़ास तौर से एक वॉलेटाइल मार्केट इतना ज़्यादा है कि अगर आप पूरे दिन का भी, एक तो ये ओपनिंग ट्रेड तो था ही, ओपनिंग टाइम जो था, उसके बाद ये इवनिंग सेशन पे अगर हम बात करें तो 74 से 77, 3000 पॉइंट का इसने जो ये जंप दिखाई वो सिर्फ ये देख रहे हैं आप 15 मिनट के सेशन में, ये ये पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल है, 15 मिनट के सेशन में 3000 पॉइंट। अगर आप कोई बड़ी सिल्वर में लोएस्ट लेवल से और हाईएस्ट लेवल तक की अगर मैं बात करूं, अगर आप एक मेगा लॉट में अगर आप ट्रेड करते हैं तो 3000 पॉइंट या तो नब्बे हज़ार रुपये का लॉस या नब्बे हज़ार रुपये का फ़ायदा, इस तरीके की इसने रेंज दिखा रखी है। तो इतना वोलेटाइल मार्केट है कि जो तेज़ी है वो इस इतनी स्पीड से आती है और फिर यहाँ से जो सेलिंग आई थी वो भी इसने पूरी की पूरी जो इसका ये बुल रन बुल रन क्या कहेंगे, एक स्पाइक कहेंगे इसे, एकदम से इतना तेज़ बन के आया और उसके बाद जो इसमें करेक्शन शुरू हुई थी उसने ये वाला लो भी ब्रेक कर दिया और मार्केट ने नया लो यहाँ पर बना दिया था। पर ये चीज़ें इसलिए हैं क्योंकि जब मार्केट या तो कोई टर्न लेने वाला हो, क्योंकि अब इसकी एक रैली तो हमने ख़त्म होती हुई हम देख रहे हैं कि जो ये इसमें इस तरीके का ट्रेंड था कि मार्केट ऊपर ही ऊपर जा रहा है, अब सेलर्स को लग रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, वो सॉरी सेलिंग होने वाली है, तो वो यहाँ भी बेच रहे हैं, यहाँ भी बेच रहे हैं, यहाँ भी बेच रहे हैं। बायर्स को लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, वो यहाँ भी खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ भी खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ भी खरीद रहे हैं। तो जो ट्रेंड है वो किस साइड जाएगा अभी उसी का एक शायद डिसीज़न निकलना बाकी है। इसे हम इस तरीके से कह सकते हैं कि दोनों साइड के जो ट्रेडर्स हैं वो एक दूसरे पर हावी होने की कोशिश कर रहे हैं बाइंग और सेलिंग को लेके। थोड़ा सा कन्फ्यूजन है मार्केट में, पर हम प्रेशर ज़रूर देख रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि ओवरऑल मुझे कल का ट्रेंड किस तरीके का दिखा, तो उसमें ये जो हाइज लगे हैं इन पर एक अच्छा खासा मुझे एक रेजिस्टेंस बनते हुए दिखा है और जो रेजिस्टेंस इतने नीचे तक इसे लाकर क्लोज़ करा गया है, तो ये अपने आप में एक ये साइन ज़रूर है कि ऊपर के लेवल में इसमें रेजिस्टेंस मिलना शुरू हुआ है। ठीक है, ये पाँच मिनट के चार्ट पे मैं आपको बता रहा था। अब चलते हैं हम पंद्रह मिनट के चार्ट पे, थोड़ी सी और जो चार्ट्स हैं उनका थोड़ा एक व्यू क्लियर होगा हमें। देखिए, अगर मैं पंद्रह मिनट की बात करूं तो जब से इसने ये वाला अपना प्रीवियस हाई ब्रेक करा था, ये था sixty seven thousand seven hundred fifty का, ये जैसे इसने ब्रेक करा था तो मार्केट में एक तेज़ी आ रही थी जिसका स्लोप इस तरीके का था। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये कर्व जो है वो नीचे की साइड जाना शुरू हो रहा है, पर ये इसी तरीके से जाता रहेगा, इसी तरीके से नीचे की तरफ मूव करेगा या नहीं करेगा, उस पर हमारी थोड़ी सी नज़र होगी। अभी दूसरी चीज़ मैं आपको ये बताता हूँ कि जहाँ पर इसने अपनी ये लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्लोज़ किया है, ये अपने लो लोएस्ट लेवल से करीब करीब हज़ार पॉइंट ऊपर है। और अभी के हिसाब से अगर मैं बात करूँ, जो कॉमेक्स में जो प्राइस चल रहा है उसके हिसाब से मार्केट जो है वो हमारा seventy five thousand five hundred या सेवन इससे लेकर सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के बीच में कहीं पर ओपन हो सकता है। अगर मैं अभी के करंट प्राइस की बात करूँ, करंट प्राइस कॉमेक्स में सेटल हुआ है twenty eight dollar twenty three cent पर, तो उसके हिसाब से हमारे क्लोजिंग प्राइस से एक डेढ़ हज़ार रुपये ऊपर इसके ओपन होने के चांसेस रह सकते हैं।
ठीक है, अब मैं बात करता हूँ लेवल्स की। लेवल्स की बात शुरू करने से पहले पर मैं आपको ये बताता हूँ कि आप मुझे Telegram channel market report MCX पर ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर मैं आ, कुछ भी अगर मार्केट में कोई मूवमेंट अगर मुझे दिखती है तो मैं वहाँ पर वो लेवल फ्लैश कर देता हूँ कि उसके ऊपर तेज़ लग रहा है या उसके नीचे ज़्यादा मंदी लग रही है, तो आप उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और बाकी अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो आप मुझे Market Report ज़ीरो एट पर मैसेज कर सकते हैं Telegram चैनल पर। ठीक है, तो इस तरीके का ट्रेंड हम इसमें देख रहे हैं। जो स्लोप है ये थोड़ा सा नीचे की साइड हमें आता हुआ नज़र आ रहा है, पर इसमें एक चीज़ है कि मार्केट जो है वो बहुत ही उसने क्लियर इंडिकेशन नहीं दिए हैं सेलिंग के। गोल्ड में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन दे दिए हैं उसने कि जो बुल रन था उसे ब्रेक मिल चुका है। सिल्वर में अभी हमें ये चीज़ देखने को नहीं मिली है। ठीक है, सिल्वर में मैं आपको बताता हूँ कि अब अगर ये 76,500 का लेवल ब्रेक कर देता है और उसके ऊपर मार्केट सस्टेन कर जाता है, ये लेवल है लगभग यहाँ का मैं बता रहा हूँ, इसके ऊपर अगर ये सस्टेन करता है तो थोड़ा सा और ऊपर तक का ये लेवल हमें दिखा सक दिखा देखने को मिल सकता है सिल्वर में। पर ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली मैं इस ये चीज़ इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि उसी के पास में इसका ये मेजर रेजिस्टेंस है, ये भी कोई बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है, तो हो सकता है कि इस रेजिस्टेंस पे ज़्यादा हमें प्रेशर देखने को मिले और अल्टीमेटली ये लेवल टच कर ब्रेक करने के बाद इसे यहाँ पर एक रेजिस्टेंस देखने को मिले और मार्केट ज़्यादा ऊपर ना जा पाए। ठीक है, इस तरीके का हम एक व्यू देख सकते हैं। पर 76,500 के ऊपर इसे सस्टेन करना थोड़ा सा मुश्किल होगा ऐसा लग रहा है। ठीक है, नीचे की अगर मैं बात करूँ डाउन साइड की तो 72,650 जब ये इसे ब्रेक करेगा, 72,650 का लेवल लगभग यहाँ पर है, ये लाइन जब ब्रेक होगी तभी उसके बाद ही हम ये मान सकते हैं कि इसके बुल रन को एक ब्रेक मिल गया और मार्केट में सिल्वर का ट्रेंड जो ऊपर की साइड में जा रहा था कंटिन्यूसली उसे एक एंड होता हुआ हम देख रहे हैं। तो आप इस लेवल को ध्यान रखना, जब तक बहत्तर हज़ार छः सौ पचास का लेवल नीचे की साइड में ब्रेक नहीं होता तब तक ये कहना थोड़ा मुश्किल ही रहेगा कि सिल्वर को एक ऊपर की तरफ जो इसका ट्रेंड जो था, जो कंटिन्यू था, उसे एक ब्रेक मिल गया है। ठीक है, इस लेवल को आप मंडे को इस लेवल पे ज़रूर ध्यान रखेंगे। तब तक आप सेलिंग की पोजीशन बहुत ज़्यादा अगर बिल्डअप ना करें तो देखिए मैं ये कहूँगा कि आप ज़्यादा सेफ साइड में रहेंगे।
हो सकता है कि मार्केट मंडे को थोड़ा सा अपने आप को एक कंसोलिडेशन फेज़ में इस रेंज में रखे, रेंज छोटी हो सकती है, चांसेस ये हैं मंडे के कि रेंज शायद हमें इतनी ज़्यादा डाउन साइड देखने को ना मिले। अगर ये बहत्तर हज़ार छः सौ ये वाला जो मैं लेवल बता रहा हूँ आपको, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो चांसेस ये रहेंगे कि कल भी वो मंडे को भी हम एक इसमें अच्छी खासी करेक्शन हम नीचे की साइड में आती हुई देख सकते हैं, और वो लेवल फिर नीचे कहाँ तक ले जाते हैं उस पर हमारी नज़र रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट मैं बात करता हूँ कि नेक्स्ट जो इसका ब्रेकआउट लेवल है उसके बाद देखिए एक मैंने लेवल बताया आपको ये वाला बहत्तर हज़ार छः सौ पचास का, ठीक है। दूसरा लेवल है sixty nine thousand four hundred fifty, ये है समवेयर अराउंड दिस लाइन. इसके बाद इसे जो सपोर्ट मिल सकता है वो इस लाइन के ऊपर मिल सकता है। सेवेंटी थाउजेंड हो सकता है, एक साइकोलॉजिकल लेवल भी रहेगा इसके लिए, और इसे ब्रेक करना इसे थोड़ा सा मुश्किल हो जाए तो यहाँ के आसपास भी इसे सपोर्ट मिल सकता है। पर ट्रेंड क्योंकि नीचे का हो चुका होगा, ये लाइन ब्रेक होने के बाद इसमें थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर की साइड हमारे जो जो ट्रेड्स हैं वो अगर रहें तो ज़्यादा हम सेफ फील करेंगे। तो seventy two thousand six fifty अगर ब्रेक होता है तो आप जो ट्रेड लें वो मार्केट के जैसे ही छोटे छोटे साइन आपको डाउन साइड के मिलेंगे तो आप सेलिंग की साइड आप पोजीशन लीजिए। अभी तक मैं इन चीज़ों को मना कर रहा था क्योंकि जो ट्रेंड था वो कंटिन्यूसली एक ऊपर की साइड में ट्रेंड था, पर अब मैं जो आपको लेवल बता रहा हूँ ये ब्रेक होने के बाद आप जितने ट्रेड लेंगे वो थोड़ा सा आपको सेलिंग की साइड में अगर आप बैठते हैं तो आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेंगे। ठीक है, दूसरा एक लेवल मैंने आपको बताया seventy two thousand six hundred fifty, दूसरा मैंने आपको बताया sixty nine thousand four hundred fifty. ये लेवल भी अगर ये ब्रेक हो जाता है तो सिल्वर में हमें रिवर्सल के साइन मिल जाएंगे। रिवर्सल का मतलब कि उसके बाद फिर इसको ये जो इसने अपना ये ऑल टाइम हाई बनाया सिल्वर ने नया, ये ब्रेक होना ये लगभग सिल्वर के लिए इम्पॉसिबल हो चुका होगा, मतलब अभी के हालात जैसे हैं उसे देखते हुए मैं कह रहा हूँ। तो आ, अपने हाई लेवल से करीब करीब इसमें नौ हज़ार पॉइंट की करेक्शन भी आ चुकी होगी, और फिर उसके बाद ये चीज़ मान ली जाएगी कि इसमें अब वापस ये वाला हाई ब्रेक होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ठीक है, तो इन लेवल्स पे हमारी एक नज़र रहेगी। आइए चार्ट्स को थोड़ा सा और बढ़ा के देखते हैं एक घंटे की तरफ। एक घंटे पे हम जो देख रहे हैं, मैंने आपको एक लेवल जो बताया, पहले मैं वो लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। एक तो मैंने बताया आपको बहत्तर हज़ार छः सौ पचास का लेवल, दूसरा मैंने आपको बताया sixty nine thousand four hundred fifty, लगभग शायद ये लाइन यहाँ कहीं बनेगी, ठीक है। इन दो लेवल्स पे आपकी नज़र रहेगी। ये दोनों लेवल अगर ब्रेक हो जाते हैं तो सेलिंग की तरफ सिल्वर का झुकाव हो चुका होगा। फिर मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट होगी, एडवाइस होगी कि आप जितने भी ट्रेड्स लें वो सेलिंग की साइड में लें। मतलब अगर मार्केट ऊपर जाता हुआ दिख रहा है तो आप बाइंग का कोई ट्रेड ना लें, उसे अवॉइड करें। ट्रेड जो लें वो सेलिंग की तरफ लें। मार्केट नीचे जाता हुआ दिखता है तो आप सेलिंग में एंटर करें। आपको थोड़ा सा मैं और क्लियर कर देता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ इस चीज़ को। अभी तक जो रन था इसका वो ऊपर की साइड में था, ठीक है। इस पूरे रन में मैंने इस चीज़ में ये समझ लीजिए कि मुझे भी शायद घबराहट थी या फिर मुझे इतना नहीं दिख रहा था, क्योंकि इससे पहले ये सिल्वर ने मूव करना शुरू किया है जब जब इसने 53,000 का लेवल ब्रेक किया था और अभी इसने 78,000 लगा दिया, तो पच्चीस हज़ार रुपये का ऊपर की साइड में सिंगल वे जो रन था ये, इसमें इतना जब एक शार्प रन आएगा तो मुझे भी इन लेवल्स पे बाइंग कराते हुए थोड़ा सा ख़तरा लग रहा था। तो मैंने बाइंग की तो रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं दी, बाकी मैंने ये आपसे कहा कि आप सेलिंग का वेट कीजिए। अब सेलिंग जैसे जैसे स्टार्ट होगी तो मैं आपसे ये कहूँगा कि ट्रेंड जो है वो अगर हमारा नीचे की साइड में हो चुका होगा इस तरीके से, तो आप जो ट्रेड लेंगे वो आप सेलिंग के लीजिए। मतलब मान लीजिए ट्रेंड सेलिंग का हमारा स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अब मार्केट जो है वो ये डेली ट्रेड में इस तरीके से कुछ मूव कर रहा है और फिर ये हमें समझ में आ जाएगा कि ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो मार्केट और गिर सकता है। तो आप इस पॉइंट पे आप सेल कीजिए, बजाय इसके कि ये अगर ये वाला लेवल भी अगर ब्रेक कर देता है और ऊपर जाने लगता है तो आप बाइंग को अवॉइड कर दीजिए। बाइंग को अवॉइड करने का मतलब लॉन्ग पोजीशन से बाहर रहने का सिर्फ एक मतलब है कि ट्रेंड जो है वो नीचे की तरफ हो चुका होगा। तो आप अगर सेलिंग की पोजीशन लेंगे तो वो आपकी ज़्यादा साथ में भी रहेगी और आपके लिए ज़्यादा सेफ भी रहेगी। तो यही मैं आपको बताना चाहता था। सिल्वर में मैंने लेवल्स जो हैं वो आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं, ट्रेंड को लेके, ट्रेंड की फॉर्मेशन को लेके। थोड़ा सा चार घंटे की तरफ हम और थोड़ा सा मूव कर लेते हैं, यहाँ पर मूव करते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक इसे नीचे के लेवल पे एक थोड़ा सा सपोर्ट मिलता हुआ हमें ज़रूर नज़र आ रहा है। तो हो सकता है कि यहाँ पर इन लेवल्स पे कंसोलिडेट करे और मार्केट थोड़ा सा इन लेवल्स में अपने आप को थोड़ा जमाने की कोशिश करे कि यहाँ पर अभी रुका रहे मार्केट। तो थोड़ा सा आप ध्यान से आप ट्रेड कीजिएगा। ऊपर के लेवल्स में आपको रेजिस्टेंस बार बार इसमें देखने को मिलेगा। अब अब इस तरीके का रहना थोड़ा सा मुश्किल होगा कि वापस अब अगर ये सेवेंटी एट थाउजेंड का लेवल तोड़ता है, टूटता है तो बहुत एक और तेज़ी हम इसमें देख रहे हैं। तो ये था मेरा सिल्वर पे अभी का वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।